सब्सक्राइब और आज की वीडियो में हम बात करने वाल है राइजन के नए प्रोफेसर के बारे में प्रोफेसर नीम असल में एक प्रोफेसर जिसका लीक सामने है जो कि है राइजन 3 2300X अब यह 2300X एक बजट सीप्यू है यानि जो बजट रेंज में आएगा जिन लोगों एक i3 का alternative चाहिए था या फिर जिनका बजट i5 या राइजर 5 खरीदने का नहीं था वो राइजन 3 खरीदना चाहते थे लेकिन राइजन 3 1200 उन्हें पुराना लग रहा था और राइजन 3 2200G में उनको वो बॉटल लेंकिंग देखने को मिल रही थी higher end graphics card लगाने में तो अगर इंतजार कर सकते हूँ तो इस CPU का आप इंतजार कर सकते हूँ क्योंकि यह जो है यह राइजन 3 3300X का successor यानि 2300X आप देखो हमारे पास पहले था राइजन 3 1200 1200 की जगों पर आया 2200G जिसके अंदर integrated graphics था लेकिन उसके अंदर PCI lanes को कुछ cut down कर दिया गया था जिसके व लेकिन future वाले आने वाले graphics card powerful होते चलो उसको छोड़ देते हैं फिलाल कुल मिलाके बात यह है कि यहां पर आपको 2300X मिल रहा है जो कि 1300X का successor है इसकी base clock है 3.5 GHz, boost clock है इसकी 4 GHz, जो कि यहां पर दिखाया जा रहा है leaks के अनुसार ठीक है तो 3.2 GHz से 4.2 GHz इसकी boost clock है ठीक है तो 4.2 GHz तक यह boost होता है लेकिन मेरे ख्याल से जहां तक मुझे लग रहा है 4.2 GHz मेरे ख्याल से यह normal अच्छी cooling दोगे तो ही boost कर पाएगा वो भी XFR 2.0 और precision boost 2.0 में नॉर्मली 4.2 GHz तक यह boost नहीं करेगा 65 Watt की TDP है में भी शायद 4 GHz तक boost कर दे ठीक है लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो benchmarks लिकों है इसके एक BioStar की motherboard पर जो कि X370 motherboard X470 motherboard नहीं है तो यानि प्रेसिजन बूस्ट और XFR को भूल जाओ तो यहां पर जिसकी overclock जो इसे किया गया है अगर मैं आपको screen पर दिखा पा रहा हूं और आपको screen पर दिख रहा है तो इस overclock किया गया है 4.3 GHz तक अब यार गाइस 4.3 GHz बहुत ज़्यादा होता है वो भी एक Quad Core CPU है यह कोई Ryzen 7 या i7 या Ryzen 5 2600 नहीं है तो 4.3 GHz वो भी 4.3 GHz से उपर है यह जड़ा इसकी actual clock speed देखो 43 14.84 MHz यानि 4.314 GHz तो 4.314 यानि 4.3 से उपर है यह तो अब यह जो है यह किसी अच्छे खासे लिक्विड कूलिंग वगारा पी किया गया होगा वैसे तो किया नहीं गया होगा और जहां तक मुझे लग रहा है यह manually overclock तो किया ही तो समझ में आ रहा है लेकिन मुझे लग रहा ह इसमें किसी में मिल जाए पर नहीं मिलता है जनरली उसमें मिल जाएगा आपको X370 में तो मेरे खाल से यह X370 में BCL के overclock किया गया इसमें जिसकी मदद से इसको 4.3 GHz अबब 4.3 GHz पुश किया गया है तो यारे काफी अच्छी बात है इसमें देखो अगर आप इसकी Cinebench का और 4.2 GHz पे इसको Cinebench 690 का स्कोर मिलावा है तो आगर आप इस CPU के लिए वेट करना चाहते हैं और B450 मदरबोर्ड भी कुछ लीकों के आए थे पहले कुछ ताइम पहले ठीक है तो B450 मदरबोर्ड के साथ आप इसको pair up कर सकते हैं आपके लिए बहुत अच्छा सिस्टम यह पुराना जो राइजन 3 था वो आठ साथ से आठ हजार का मिलता था आठ हजार का मिलता था यह थोड़ा थोड़ा सा उपर मेलेगा उससे यह मेरे कहाँ दस से ग्यारा जार का भी जा सकता है क्योंकि 1300 X है ठीक है थोड़ी बूस्ट लॉक इसमें आपको ज़्यादा मिल रही तो वहां से चैनल को सपोर्ट कर सकते हो और मेरे दूसरे चैनल का जिस पर मैं गेमिंग करता हूं असल में करता था अब जो है थोड़ा कम कर दिया उसमें डालना लेकिन फिर भी अगर आप मेरे दूसरे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हो तो वहां पर भी सब्सक्राइब कर सकते हो जिसी दिन फूरसत मिलेगी मैं उस दिन उस चैनल पर गेम खेल लूँगा या विडियो डाल लूँगा तो आज के लिए तना ही धन्यावाद बाबाए टेक केर गाइस